हेलो एरिवन, वेल्कम बैक टू अनलाइन स्टेडियोन, आज हम इस वीडियो में बात करेंगे वर्सिकांग 2020, जिसमें 15 महीनों का सांदार प्रश्ण दिएगें, इसका सेट नमबर 2 है, और आज इसमें वन लाइनर के सांद साथ हम MCQ भी डाले हुगें, तो आप वीडियो के पहली इथनॉल से चलने वाली कार का अनावरण किया, तो इथनॉल से चलने वाली पहली कार का अनावरण नितिन गडगरी ने किया, किस राज्य सरकार ने महिलाओं के लिए सरकारी नौकरियों में 35 प्रतिसत आरक्षन लागुक किया, सरकारी नौकरियों के लिए महिलाओं के लिए मतलब महिलाओं के लिए सरकारी नौकरी में 35-35 आरक्षण मध्य प्रदेश की सरकार में चंद्रयान 3 के चंद्रमा पर उतरने के अस्थल को किस नाम से जाना जाएगा तो इसे सीव सकती का नाम दिया गया ध्यान रगेगा हो सकते कि पूछ लिया जाएगा अगस्त 2023 में जीका वायरस का पहला मामला भारत में मुंबई में देखने को मिला है इसके बाद आगे देखते हैं टाटा पावर रिन्यूवबल एनर्जी लिमिटेड किस राज्य में 28.12 मेगावाट के ग्रीन एनर्जी प्रोजेक्ट के लिए समझाता क्या तो यह आपका महर हां जयेगा महरास्ट युदबोत महेंद ensuring को कि सिप घ्ल यानि सिफ बिल्डर्स लीमिटेड के दौरत त्यार गया तो महेंदर गिरी को त्यार किया गया है मांजगा और डॉक याड़ लीमिटेड यानि मंजगा और डॉक सिप बिल्डर्स जो एनके द्वरा यह मुंबई जल सकती मंत्रा लेने, जल सकती मंत्रा लेने, देखे फिंस अगर आप कोई वीडियो अच्छा लगे तो प्लीज वीडियो को लाइक एंड सेर करिएगा, और वीडियो के एंड देखे क्योंकि आज आपको MCQ भी देखने को मिलेगा, जो हमने questions पहले आपको करा है, उनका revisions भ इसके प्रतीमा का नावरण किया, तो RK Sanmukan City के प्रतीमा का नावरण हाली में, जो केंद्री मंत्री हैं, इन्होंने तमिलाडो में, ऐवम NST के प्रधान महानिदेशक का पदभर किस ने गरहन किया, यानि ओल इंडियो जो रेडियो है इसके प्रताहन बने है Dr. वसुदा ग असम में राजी के सबसे लंबे फ्लाइओ बरका उद्गाटन किया गया इसकी लंबाई कितनी है इसकी लंबाई हो जाती है 2.6 करोर 2.6 क्लोमेटर याद रखना है इसके बाद आगे बढ़ते है जे शुराज जो ट्रैक्टर है इसके BrandMister Mohandr Singh Dhovny को बनाया गया MS Dhovny को इसके बाद देखें Next जो प्रश्णा मारा है क्या है रहा है कि किसी Press Information Bureau के प्रमुक के रूप में न्युक्ति किया गया Press Information Bureau के रूप में प्रमुक के रूप में न्युक्ति किया गया Manish Desai को किस राजे सरकार ने 16 पौराडिक मंदिरों को विक्सित करने के लिए मानसखंड मंदिर माला मिसन की सुरुवात किये तो उत्राखंड बिल्कुल सही होगा किंद्री मंति धर्मिंद्र प्रधान ने सिक्षकों और उधमियों को ससक्त बनाने के लिए किसके साथ समझाता किया इसके बाद आगे देखते हैं भारत के पहले AI संचालित एंट्री ड्रोन सिस्टम को क्या नाम दिया गया इंद्र जाल इंद्र जाल नेक्स्ट वन चंद्रयान तीन के काउंट डाउन ठीक है काउंट डाउन जैसे होता है ना दस नौ आट साथ ये तो लॉंचिंग के समय काउंट डाउन को आवाज देने वाली साइंटिस्ट कौन थी जिनका हाली में निदन हो गया चंद्रियान तीन के countdown को आवाज देने वाली scientist कौन थी जिनका हाली में ने दों गया तो इन वलार मती नेक्षोनी के भारत के पहली solar city कौन सी है तो भारत के पहली solar city बनने जा रही है मद्यप्रदेश का साची जो की रायसेन जीले में पढ़ता है मद्यप्रदेश का साची इसके बाद next देगे next क्या कहा रहा है अगला कि किस राज्य द्वारा वर्स 2024 में पहली बार जायद charity महराथन के मिजबानी की जाएगे जायद charity महराथन के मिजबानी के रल में की जाएगे देखे जो प्रश्ण आपको लग रहा है कि मैं छोड़ रहा हूँ आप उस प्रश्ण को PDF से पढ़ लीजेगा क्योंकि ये सब उतरा important है जो हम छोड़ रहा है बस जानकारी के लिए गर उनको जानना है तो आप PDF हम डाल देते हैं टेलिग्राम पर आप वहां से पढ़ लीजेगा लेकिन यहां पर वीडियो में सिर्फ पर्श्री में आपको वही बता रहा हूँ जो expected important questions है ठीक है तो आप लोग बस वीडियो पर ध्यान दीजे और अगर आपको पूरा पढ़ना है तो PDF से आप पढ़ लीजेगा सारे के सारे questions को अब बात करते हैं मेमोरी सार्पनर के तो यूटूब पर दुनिया का सबसे ज़्यादा देखा जाने वाला लाइव स्ट्रीम कौन बन गया था चंद्रयान तीन भारत चंदर्मा पर सफलता पूर्व कुतरने वाला दुनिया का कौन सा देस बना चौथा दे तो यह आपका मिजोरम हो जागा मिजोरम में नेक्श दिखे भारत और एसे इन डेब्लाप्मेंट बैंक के साथ मिलकर के किस सहर में जलवायू परिवर्दन और स्वास्त केंदर खोलने की घोशना की है तो नई दिल्ली बिल्कुल सही आंसर बनेगा मिस वर्ड धोजा 23 का इवेंट का योजन किस सहर में किया जाएगा तो कस्मीर में किया जाना है अगला जो प्रश्ण बहुत इंपोर्टेंट है कि मुख्यमंत्री कन्या सुमंगला योसना की धन रासी बढ़ा दी गई है यह किस राज्य से सम्बन देते है ध्यान रगए य पहली मंगला कौन बनी है तो जया वर्मा सिनाव जया वर्मा सिनाव चले बस इतने सारे थे और इसके बाद एक प्रश्ण यहां पर भी है उसको भी देख लेते हैं भारत की यह देक्स्ता में संपन्न हुई G20 समिट के कितने देशों को किस्ट कंट्री के रूप में आमंति किया गाता है इसके बाद आगे बढ़ते हैं नेक्स्ट सवाल बनता है कि भारत की किस एरपोर्ट पर देश की पहली एलिवेटेट क्रॉस टैक्सी वेए सर्विस की शुरुआत की जाएगी इंद्रा गांधी इंटरनेशनल एरपोर्ट जो निव देली में उस पर किस राज में राश्टिय सिकल सेल एनिमिया उनमूलन मिशन का उद्गाटन किया गया दोज़ा साय तालीस का उद्गाटन किया गया तो मद्धे प्रदेश में मद्धे प्रदेश में किस राज्य या फिर यूटी ने मोबाइल दोस्ट आप मोबाइल दोस्ट आप को लॉंच किया ज सुची में हवी जैसे के या बनने की बात की जा रही है जो कि ऊड़ी सा यह याणि कोई भासा का समद्ध ऊड़ी सा का यह बस्तियां रखें ठीक है चलिए आगे देखते हैं नेश्ट है पे कि यूपी सरकार ने सुनभध्र के ओबरा में कितने थर्मल पावर के मंजूरी दी तो दो नेक्स्ट प्रस मनता है कि सेसेल्स में आजे तथा सन्यूगत समुंद्री बल द्वारा संचालित ऑपरेशन सर्दन रेडिनेस दोजर तेईस में किस आई एनेस ने भाग लिया है तो इसमें भाग लिया है आईनेस सुनैना आईनेस सुनैना हाली में एक नई जिवास प्रजाती मेगा सिफोन और मेगा सिफोन थायलाकोस मेगा सिफोन थायलाकोस की खोज की गई है वह लगभग कितना मिलियन वर्स पुराना है तो यह 500 मिलियन वर्स पुराना है लगभग 500 मिलियन वर्स पुराना है इसके बाद देखे आगे क्या है नेक्षोने की किस राज् राज्य सरकार ने विश्वक्रमा स्रमिक कल्यान योशना की शुरुवात की है तो राजस्थान बिल्कुल सही होगा हाली में नेशनल मल्टी डायमेंशन पावर्टी इंडेक्स जारी किया नीती आयोगने जारी किया नेक्स्ट क्या है इसके बाद अगला है कि स्किल इंडिया परियोशना की परियोशना ने किस राज्य के इंदसासित प्रेदिस की लुप्त हो रही नमदा कला को सफलता पुर्वक पुर्वक पुनर जिवीत किया नमदा कला का समंद किस राज्य या फिर किस यूटी से ऐसे प प्री पेरड़नेस इंडेक्स 2022 में किस राज्य ने प्रत्था मस्थान हासिल किया तो यहाँ पे सही होगा तमिल लाड़ू तमिल लाड़ू बिल्कुल सही आन्स रोगा देखे यह था आपका वन लाइनर अब हम बात करते हैं सबसे पहला प्रश्ण है कि प्रतिवेक्ति ग्रीन हाउस गैस उत्सरजन में सरवादिक योगदान देने मला देश कौन सा है यानि प्रतिवेक्ति ग्रीन हाउस गैस जो उत्सरजन होता है सबसे जादा किस कंट्री में होता है उसका सबसे जादा योगदान है तो अमेरिका बिल्कुल सही आंसरों का option A को टिक करेंगे नेक्स्ट बंत है कि दच्छिर पूर्व एसी आई देशों के संगठन आसियान ने किस देश को एक ग्रहवे सदस्ते करोप में सामिल करने की सैधामतिक मनजूरी दिये आसियान में दस देश वर्तमान में है लेकिन एक्रहवे देश को सामिल करने की स्वैधामतिक मनजूरी दी गई है किसको तो सही आंसर हो जागा ऑप्सन ए पूर्वी तीमूर आने वाले पेपर के लिए बहुत ज़ादा महत्पून प्रश्ट रहेगा इसको याद रखेगा इसके बाद अगला सवाल है कि किस देश ने हिरासत में एक योती की मौत को लेकर के महीनों से चल रहे सरकार वीरोधी प्रदर्शन के बाद अपनी नैतिक्ता पुलिस जिसे अधिकारिक तोर पर गस्त ए इरसाध कहा जाता है उसको भंग कर दिया है उसको भंग कर दिया है तो राइट आंसर हो जाएगा ऑप्सन C यानि इरान इरान बिल्कुल करेक्ट होगा नेक्स्ट प्रच ने कि किन तीन देशों ने भविस्वे में आर्टिफीचल इंटेलिजिन्स का उपियोग करने वाले फाइटर जेट विक्सित करने के लिए ग्लोबल कमबैक्ट एर प्रोग्राम की घोशना किये हैं यानि फ्यूचर में आर्टिफीचल इंटेलिजिन्स का उपियोग करने वाले फाइटर जेट विक्सित करने के लिए Global Combat Air Program जो है वो किन तीन देशों ने मिल करके घोशना किये तो ब्रिटेन, इटली और जापान ब्रिटेन, इटली और जापान तो ये भी important रहेगा ऐसे पूछा जा सकता है कि Global Combat Air Program में कौन से तीन देश सामिल है या फिर कौन इन में से सामिल नहीं है questions को किसी भी तरह से घुमाया जा सकता है तो बस आपको याद रखना है ठीक है, चलिए, आगे बढ़ते हैं इसके बाद अगला सवाल है कि बाजरा 2023 के अंतराश्टिय वर्स का उदगाटन समारो हाली में किस सहर में किया गया तो रोम बिल्कुल सही आंसर होगा option C, रोम अगला सवाल किस सहर में 2022 सन्यूक तराश्ट जलवायू परिवर्थन समिलन यानि कोब 27 का आयोजन किया जाएगा कोब 27 जो कि यह आपका अच्छली किया गया, तो मिस्र में option D हो जाएगा, मिस्र में किया गया था D को टिक करेंगे वीडियो अगर आपको अच्छा लग रहा है, तो प्लीज वीडियो को लाइक कर दीजिए, फ्रेंड के साथ सेर कर दीजिए चैनल पर पहली बार अगर आप आए हैं देश का पहला यूनिटी मॉल स्थापिद किया जागा उज्जयन के अंतरगत, option D उज्जयन के अंतरगत नेक्स्ट वने की भारत का पहला क्रिसी डेटा एक्सचेंज और क्रिसी डेटा प्रबंधन फ्रेमवर्क कहा लांच किया गया, ये प्रश्ट मैंने आपको कल कराया था तो आई हो कि कल की वीडियो आपने देखा तो आप गेस कर सकते हैं सही आंसर क्या होगा कल आपने वन लाइनर में देखा, आज आपको MCQ मिला, तो रिवीजन सचे तरीके से हो जागा, आप दो दिन वीडियो को लगतार की क्वेसन को देख लेंगे तो हैदराबाद is the right answer, option C हैदराबाद नेक्स्ट कहा रहा है कि प्रधान मंत्री ने पारंपरिक सिल्प कॉसल को बढ़ावा देने के लिए कौन सी योशना प्रारंप करने की गोशना की है गोशना की है क्या गोशना हो गई यानि मतलब की शुरुआत भी हो गई प्रारंप हो गई और ये प्रारंप हुआ था, मैंने बताया था कल अपने जन्व दिवस के उसर पर ही परदान मंत्री ने इसको स्टार्ट किया था विश्व कर्मा योजना 17 सेप्टेंबर 2023 ठीक है 17 सेप्टेंबर 2023 को ये स्टार्ट हुआ तो बस इसको याद रखें चले नेक्स्ट बने की क्या किरें डैचे बैंक इंडिया के मुख्य अर्थसास्तरी कौसिक दास द्वारा प्रस्तूत रिपोर्ट के अनुसार राजकोसिय स्वास्त रिपोर्ट में कौन सा राज सिर्शस्थान पर तो महरास्ट करेक्ट होगा ओप्सन बी नेक्स्ट बने कि पाचवे रास्टे ई गुवर्नेंट सेवा वित्रण आकलन की अनुसार अधिक्तम ई सेवाय प्रदान करने वाला राज़ राज़ टॉप पर तो मध्य प्रदेश स्वाय ओप्सन डी मध्य प्रदेश मध्य प्रदेश करेक्ट होगा इसके बाद अगला सवाल स्वक्ष वायू सर्वेक्षां 2023 के दस लाग से अधिक अबादी कैटेगरी में पहला स्थान की सहर को मिला है तो ये भी मैंने आपको कल बताया था तो सही आंसर क्या इंदौर आप्सन ए इंदौर अगला सवाल देखिए अभी जरस्ट हमने देखा था कि भारत और ASEAN Development Bank के साथ मिलकर के किस सहर में जलवायू परिवर्थन और स्वास्त के इंदर खोलने की घोशना की गई है तो इसका राइट आंसर तो आप गेस करी चुके होंगे क्योंकि अब तक आपने वीडियो को देखा तो याद भी होगा सही आंसर अप्सन C निव डैली ठीक है नई दिल्ली कहाँ पर सही आंसर बनेगा इसका सही आंसर आप नीचे कमेंड करके बताएंगे कि भारत की पहली सोलर सिटी कौन सी है सोलर सिटी कौन सी है आपको यही बताना है कि किस राजी के किस जीले में क्योंकि मैंने आपको बताया था भारत की पहली सोलर सिटी कौन सी है कमेंड करके बताएंगे अगला है कि विश्व की सबसे उची नट्राज की प्रतीमा कहां स्थापित की गई है विश्व की सबसे उची नट्राज की प्रतीमा कहां स्थापित की गई है तो इसका सही आंसर हो जागा option B न्यू देल्ली ठीक है न्यू देल्ली correct होगा और चलते चलते क्यूज का एक क्वेशन से हमारे पास तो उसको भी आप देख लीजिए कमेंट करके बताईए कि कोई भासा को आठवी अनुसूची में सामिल करने को किस राज्य सरकार के मनजूरी मिली है जस्ट आपको बताया गया था तो बहुत सिंपल सा क्वेशन आप बता सकते हैं तो कमेंट करके बताईएगा तो आई होप की फैंस आप लोगो आज का ये वीडियो आज का ये सेजन अच्छा लगा होगा क्योंकि इसमें आपनो वन लाइनर भी देखा और MCQ फॉर्मेट भी में आपको कराई दिया तो कुल मिला करके अच्छे तरही से रिवीजन्स भी हो गया और कुछ नए क्रिशन्स का आपने सिखा भी तो बस वीडियो अच्छा लगा हो तो लाइक और सेर करिए क्योंकि अच्छास्में, थैंक्स वाचिंग